Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आप सभी को दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। दिवाली आने वाली है तो आप घर में सभी सेफ रहिए और सेफ तरीके से दिवाली मनाइए। बहुत तरीके से हम मिठाइयाँ अच्छी अच्छी अलग अलग प्रकार की बनाते हैं, पर आप इस तरह की मठरी ज़रूर बनाइएगा। इसके अलग अलग नाम है फ्रेंड्स, कहीं इसे Namak para कहते हैं, कहीं इसे अजवाइन पारे कहते हैं, कहीं इसे गाठी कहते हैं मैदा के। तो आइए चलिए बना लेते हैं। यहाँ यहाँ मैंने तीन कटोरी मैदा ली है, डेढ़ चम्मच मैंने इसमें नमक डाल दिया है और दो चम्मच मैं यहाँ पे क्रश किया हुआ अजवाइन डाल रही हूँ। अजवाइन से टेस्ट बहुत अच्छा आता है फ्रेंड्स, आप इसे ज़रूर डालिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। अब यहाँ पे हमारी मठरी जो है बिल्कुल खस्ता बने, उसके लिए मैंने यहाँ पे आधा बाउल सूजी का ले लिया है। सूजी थोड़ी मोटी होगी तो और ज़्यादा टेस्टी होगा फ्रेंड्स, तो आप सूजी डालना बिल्कुल भी ना भूलें। उसके बाद ये खस्ता बने, मैंने यहाँ पे तेल का यूज़ किया है। आप चाहें तो इसकी जगह घी भी लगा सकते हैं मोइन में, पर तेल से क्या है कि बिल्कुल एकदम कुरकुरी करारी जैसी हमें चाहिए वैसी बनेगी फ्रेंड्स। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच तेल डाल दिया है। अब हम इसे अच्छे से हिला लेंगे, अच्छे से मसल लेंगे ताकि क्या है कि तेल इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देखिए इस तरह से मठरी तो सभी को पसंद आती है और कभी भी बना सकते हैं फ्रेंड्स इसे। ये देखिए तेल इसमें अच्छे से मिक्स हो गया और मोइन बन गया है। इसकी तरह हमें मुट्ठी बनाकर देख लेना है। जब हमारे मुट्ठी टूट नहीं रहे हैं इसका मतलब अच्छे से मोइन डल गया है। अब हम थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी ऐड करेंगे और इसका एक अच्छा सा डो तैयार कर लेंगे फ्रेंड्स। डो बिल्कुल ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा सख्त भी नहीं होना चाहिए, मीडियम साइज का हम इसका डो लगाएंगे फ्रेंड्स। ये देखिए इस तरह से। अब इसे अच्छे से हाथ से अच्छे से गूंथना है ताकि इसमें जो अगर लम्स भी होंगे तो वो भी निकल जाएंगे। और ये काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट डो लग चुका है फ्रेंड्स हमारा। ये देखिए इस तरह से आपको थोड़ी देर इसको ऐसे मथना है और 10 से 15 मिनट हम इसे मैदा को लगाकर अच्छे से छोड़ देंगे फ्रेंड्स। यहाँ पे मैं थोड़ा सा तेल लगा रही हूँ, ये देखिए इस तरह से, ताकि इसमें जब सूख जाए तो पपड़ी भी नहीं आए और बिल्कुल सॉफ्ट और खस्ता हमारी वो बने मठरी जो है। इस तरह से आप तेल लगा के इसे पंद्रह से बीस मिनट छोड़ दीजिएगा दोस्तों। ढक के इसे हम रख देंगे। ये देखिए पंद्रह से बीस मिनट हो चुके थे। अब हम इसकी लोई तैयार करेंगे फ्रेंड्स। थोड़ा मोटा मैंने लिया है इसका डो इस तरह से, और इसके एक एक करके लोई तैयार कर लेंगे। अब हमें इसे बेलना है। इस तरह से हम इसके सारी लोई काट लेंगे फ्रेंड्स।
ये देखिए हमारा आटा भी अच्छे से सेट हो चुका है। आप चाहें तो गेहूं के आटे की भी बना सकते हैं, पर मैं यहाँ पे मैदे के आटे की बना रही हूँ फ्रेंड्स। मैदे के आटे की जो पपड़ी बनेगी, जो हमारी mathri बनेगी, वो बहुत कुरकुरी बनेगी। आपको खाने में भी मज़ा आएगा और इस त्यौहार पर आप ज़रूर इसे ट्राई कीजिएगा। ये देखिए इस तरह से अब इसे बेलना है। थोड़ा सा अगर ये चिपक रहा है तो आप इस पर मैदा भी डस्ट कर सकते हैं दोस्तों। इसे ना ज़्यादा हमें मोटा बेलना है फ्रेंड्स और ना ही इसे ज़्यादा पतला बेलना है, बिल्कुल मीडियम ही बेलना है इसे। ये देखिए कुछ इस तरह से। अगर ये थोड़ा बहुत टेढ़ा भी हो रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, वैसे भी इसे काटना है। अब आप फोक की सहायता से या चाकू की सहायता से इसमें थोड़े से छेद कर दीजिए ताकि हमारी जो mathri है वो फूलेगी नहीं और बिल्कुल एकदम क्रिस्पी और कुरकुरी बनेगी इस तरह से। अगर आप ये करना भूल जाते हैं दोस्तों तो क्या है कि आटे से जब mathri बनती है तो फिर वो फूल जाती है, उसकी वजह से खस्ता नहीं बन पाती है हमारी mathri. सभी तरफ हम छेद कर देंगे। अब इस तरह से हम लंबा लंबा इसे कट कर लेंगे दोस्तों। कुछ इस तरह से एक एक करके हम इसे काट लेंगे, लंबे लंबा शेप दे देंगे इसे फ्रेंड्स। और जब ये लंबाई से कट जाएगा तो अब हम बीच में से इसमें कट लगाएंगे दोस्तों। आप चाहें तो कोई भी शेप दे सकते हैं इस तरह से। अब हमने तेल भी गर्म होने के लिए रख दिया था, तेल अच्छे से गर्म हो चुका है और हमारी mathri भी बनकर तैयार है। तो आइए इसे तल लेते हैं हम। तेल जब पूरा अच्छे से गर्म हो जाए, हाई फ्लेम पे गर्म करना है, उसके बाद इसे हम कम कर देंगे और एक एक करके हम सारी mathri इसमें डाल देंगे। और अगर आपकी mathri चिपकी हुई भी है दोस्तों तो आप तेल में डाल दीजिएगा, वो अपने आप निकल जाएगी। इस तरह से हमें सारी mathri को डाल देना है। पहले तेल को हाई फ्लेम पे अच्छे से गर्म होने देना है दोस्तों, और जब ये अच्छे से गर्म हो जाए तो इस पर mathri डाल देनी है और उसके बाद फ्लेम को बिल्कुल लो कर देना है और इसे अच्छी क्रिस्पी और कुरकुरी बनाने के लिए हमें इसे लो फ्लेम पर ही तलना है अच्छे से, ताकि क्या है कुरकुरी बन सके हमारी mathri. अगर आप इसे हाई फ्लेम पे बनाएंगे तो ये जलने का डर रहता है और अंदर से कुरकुरी नहीं बनेगी दोस्तों। ये देखिए इनका कलर और टेक्सचर आप देख सकते हैं। उसके बाद इसी तरह से हमने एक एक लोई करके सारी बेल ली है और उसी तरह से हाई फ्लेम पे डाल के और फिर लो फ्लेम पे इन्हें तलेंगे दोस्तों। ये देखिए मैंने यहाँ पे सारी mathri तल ली है। आप इंजॉय कीजिए इस दिवाली पे, इसे ज़रूर बनाइएगा। Thank you so much for watching my video. Like share subscribe ज़रूर कीजिए।